इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि State bank of India में चेकबुक के लिए कैसे आप online apply कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको State bank of India से काफ़ी सारे रिलेटेड वीडियो दिए हैं, जैसे आप State bank of India में अगर आपकी योनो SBI में एरर आ रहा है नो अकाउंट फाउंड का, तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, State bank of India में अकाउंट कैसे ओपन करेंगे, इसकी घर बैठे net banking कैसे एक्टिवेट करेंगे, योनो SBI में कैसे आप लॉगिन करेंगे। ये State bank of India से जितने भी आपको रिलेटेड वीडियो रहते हैं लगभग मैंने सारे कवर किए हैं कि अगर आपको ऑनलाइन से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम भी आती है तो एक्टिवेट कैसे करना है, उसको ठीक कैसे करना है, वो सब वीडियो की लिंक आपको, एक प्लेलिस्ट की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो योनो से रिलेटेड और State bank of India के अकाउंट opening से रिलेटेड वीडियो आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि State bank of India में चेकबुक के लिए कैसे आप online apply करेंगे और आप कैसे आप अपने नए एक नए एड्रेस पर चेकबुक online apply करने के बाद आप अपने घर पर मंगा सकते हैं। अगर कहीं दूसरे जगह भी आप शिफ्ट हो जाते हैं तो नए एड्रेस पर भी आप चेकबुक apply करके आप मंगा सकते हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए, मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा। State bank of India में चेकबुक online apply करने के लिए State bank of India का मोबाइल एप्लीकेशन योनो SBI इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। और इसको आपको पहले से SBI के कस्टमर अगर आप रहते हैं तो तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर एग्जिस्टिंग SBI customer, यहाँ पर नीचे आपको रजिस्टर नाउ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपनी सिम सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका जो भी मोबाइल नंबर रहता है उसी डिवाइस में लगा होना चाहिए। यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको वेरीफाई करना है। मोबाइल नंबर यहाँ पर जैसे आपका वेरीफाई होता है उसके बाद यहीं पर आपको अपना net banking का यूजर आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है। net banking का यूजर आईडी पासवर्ड कैसे आपको क्रिएट करना है इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वो वीडियो आप डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर आपको मिल जाएगा यूजर आईडी, तो यहाँ पर आपको अपनी यूजर आईडी डालनी है। Then यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा पासवर्ड, तो यहाँ पर आप अपना पासवर्ड फिल करेंगे। Then यहाँ पर आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट करने के बाद पासवर्ड आप सेव करना चाहते हैं तो सेव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपके नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर हमारे नंबर पर ओटीपी आ गया, यहाँ पर हम ओटीपी डालेंगे। Then यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंसेंट आ जाएगा। यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे और यहीं पर आपको एम पिन सेट करना है। जो एम पिन आपका रहेगा सिक्स डिजिट का रहेगा और आपका एक सीक्वेंस में नहीं होना चाहिए और कम से कम यहाँ पर तीन यहाँ पर अलग अलग कैरेक्टर में होने चाहिए। यहाँ पर आपका एक सीक्वेंस में तीन नंबर नहीं होने चाहिए। यहाँ पर जो भी एम पिन सेट करेंगे उस एम पिन को नीचे आप री इंटर रीटाइप करेंगे। Then next वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कॉन्ग्रेचुलेसन, आप यहाँ पर सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएंगे और आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने पर इस तरीके से डैशबोर्ड आपके सामने रहेगा। यहाँ पर योनो SBI में आप लॉगिन होने के बाद नीचे यहाँ पर सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। व्यू मोर पर आप क्लिक करेंगे, नीचे यहाँ पर आप चेक करेंगे तो चेक सर्विस आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर चेक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, रिक्वेस्ट चेकबुक का ऑप्शन मिल जाएगा।
इस पर आप क्लिक करेंगे। रिक्वेस्ट चेकबुक पर क्लिक करने के बाद यहीं से आप एक नए चेकबुक के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं unable to process your request at this time, please try later आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, अभी हमने इंस्टेंट registration किया है तो शायद कुछ टाइम बाद भी यहाँ पर चेक सर्विस हो सकती है। यहाँ पर देखिए हमने इंस्टेंट यहाँ पर ट्राई किया और हमारा हो गया। यहाँ पर क्या करना है, आपको अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है और कितने लीव का आपको चेक चाहिए इसको सेलेक्ट कर लेना है। देन नीचे यहाँ पर दो टर्म एंड कंडीशन मिल जाएगी, दोनों टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और चार्जेस एज अप्लीकेबल रहेगा। यहाँ पर चार्जेस भी यहाँ पर रहेंगे, देख सकते हैं कि यहाँ पर चार्जेस में बताया गया है कि अगर आप एक साल में 10 पेज का चेकबुक लेंगे तो आपका फ्री रहेगा और 10 से ज्यादा लेंगे तो 10 पेज का चालीस रुपए और 25 पेज का आपका पचहत्तर रुपए चार्ज रहेगा। और जो आपका सैलरी अकाउंट होता है, सीनियर सिटीजन अकाउंट, उसमें कोई भी चार्जेस नहीं रहते हैं। अनलिमिटेड आप यहाँ पर चेकबुक इशू करवा सकते हैं। Current अकाउंट में आपका देख सकते हैं 30 पेज का चेकबुक आपका फ्री रहता है एक फाइनेंशियल ईयर में और उसके बाद पर लीप्स आपका थ्री रुपये प्लस जीएसटी आपका चार्ज लगेगा। तो यहाँ पर क्या करते हैं, एक हमारा यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर में 10 पेज का फ्री है तो यहाँ पर 10 पेज का यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे और 10 पेज का यहाँ पर फ्री में हम यहाँ पर मंगा सकते हैं। तो यहाँ पर 10 पेज का आपको यहाँ पर लीफ सेलेक्ट कर लेना है एक साल में। देन नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, डिलीवरी एड्रेस मिल जाएगा, रजिस्टर्ड एड्रेस आप यहाँ पर देख सकते हैं और लास्ट डिस्पैच एड्रेस आपका कुछ भी नहीं है। देन यहाँ पर न्यू एड्रेस, हमें न्यू एड्रेस में चाहिए, यहाँ टर्म एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर न्यू एड्रेस का आपको कंप्लीट एड्रेस फिल करना है। जैसे हमारा न्यू एड्रेस है हाउस नंबर 572 भाग 3 और मिलिया, जो भी हमारा यहाँ पर रहता है यहाँ पर हम फिल करेंगे। आपको अपने हिसाब से यहाँ पर अपना न्यू एड्रेस फिल कर लेना है, यहाँ पर फिल करना है। देन नीचे यहाँ पर पिन कोड मिल जाएगा, पिन कोड डालेंगे, सिटी और स्टेट बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। कंप्लीट एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। पूरा यहाँ पर आपका, आपका रिव्यू हो जाएगा। देन यहाँ पर आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देखिए अगेन ये आपका अनेबल टू प्रोसेस हो गया, इसको अगेन आपको फिर से ट्राई कर लेना है, सेम प्रोसेस आपको करना है। जैसे यहाँ पर आप कंफर्म करेंगे तो एक दो बार अगर आप ट्राई करते हैं, गलत प्लीज ट्राई लेटर आता है तो दोबारा अगर आप ट्राई करेंगे तो यहाँ पर आपका चेकबुक का सक्सेसफुली रिक्वेस्ट ले लिया जाएगा और आपका टेन डेज में, आपका एट टू टेन डेज में आपका जो भी चेकबुक होता है तो आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पर डिलीवर्ड करा दिया जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों State bank of India में आप चेकबुक के लिए ऑनलाइन रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।